Hello friends, welcome to PUJA CLASSES. तो चलिए आज कुछ ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन को पढ़ेंगे और कुछ current affairs से रिलेटेड क्वेश्चन को भी पढ़ेंगे। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? ऑप्शंस हैं इरेटोस्थनीज, हेरोडोटस, हिप्पार्कस या हिकेटियस। सही आंसर है ऑप्शन ए इरेटोस्थनीज। भूगोल का जनक इरेटोस्थनीज को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, भूगोल के लिए जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? ऑप्शन हैं हेरोडोटस, हिकेटियस, हिप्पार्कस या इरेटोस्थनीज। सही आंसर है ऑप्शन डी इरेटोस्थनीज। भूगोल के लिए जियोग्राफिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम इरेटोस्थनीज के द्वारा किया गया। क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है option D. Next question, question number तीन है, मानव भूगोल का जनक निम्नलिखित में से किसको कहा जाता है? ऑप्शन है Carl Ritter, Jean Bruns, Humboldt या हिप्पार्कस। सही आंसर है ऑप्शन ए कार्ल रिटर। मानव भूगोल का जनक कार्ल रिटर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है option A. Next question, question number चार है, भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान कौन है? ऑप्शंस हैं Hettner, Jean Bruns, H H Barrows या हारलैंड बैरोज। सही आंसर है ऑप्शन डी हारलैंड बैरोज। भूगोल को मानव पारिस्थितिकी के रूप में परिभाषित करने वाला विद्वान हारलैंड बैरोज है। क्वेश्चन नंबर चार का सही आंसर है option D. Next question, question number पाँच है, सौरमंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय किस विद्वान को है? ऑप्शन है कॉपरनिकस, केपलर, गैलीलियो या इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है ऑप्शन ए कॉपरनिकस। सौरमंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का श्रेय कॉपरनिकस को जाता है। क्वेश्चन नंबर पाँच का सही आंसर है option A Copernicus. Next question, question number छः है, नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य कब दिखाई देता है? ऑप्शन है बारह अगस्त, इक्कीस जून, इक्कीस जुलाई या इक्कीस मार्च। सही आंसर है ऑप्शन बी इक्कीस जून। नॉर्वे में अर्धरात्रि के समय सूर्य इक्कीस जून को दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर छः का सही आंसर है option B. Next question, question number सात है, डीआरडीओ और भारतीय सेना ने कहाँ मानव portable anti tank guided missile MPA TGM हथियार प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? ऑप्शन है राजस्थान, ओडिशा, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश।
सही आंसर है ऑप्शन ए राजस्थान। डीआरडीओ और भारतीय सेना ने मानव portable anti tank guided missile हथियार प्रणाली का सफल परीक्षण राजस्थान में किया है। क्वेश्चन नंबर सात का सही आंसर है option A. Next question, question number आठ है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बने हैं? ऑप्शन है विराट कोहली, रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या या शुभमन गिल। सही आंसर है option B Rohit Sharma. T twenty cricket में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज रोहित शर्मा बने हैं। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर है option B. Next question, question number नौ है, बालिका सशक्तिकरण मिशन के नए संस्करण का शुभारंभ किसने किया है? ऑप्शंस है NTPC, Coal India, GAIL India Limited, Hindustan Aeronautics Limited. सही आंसर है ऑप्शन ए एनटीपीसी। बालिका सशक्तिकरण मिशन के लिए नए संस्करण का शुभारंभ एनटीपीसी ने किया है। क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर है option A NTPC. Next question, question number दस है, लॉरेंस वोंग किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? ऑप्शन है मलेशिया, सिंगापुर, भूटान या ब्राजील। सही आंसर है option B Singapore. Lawrence Wong Singapore के नए प्रधानमंत्री बने हैं। क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ऑप्शन बी सिंगापुर। तो दोस्तों इसी तरह के क्वेश्चन को जानने के लिए POOJA CLASSES के साथ जुड़े रहिए और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तो कल फिर मिलते हैं इसी तरह के कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ।